नमस्कार दोस्तों, YouTube channel Ravi LLB में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम भारत में बलात्कार से संबंधित कानून पर जानकारी देने वाले हैं और इसके साथ ही आपराधिक कानून संशोधन अधिनियम 2018 जो बलात्कार से संबंधित तमाम तरह के नए प्रावधान किए गए हैं कानून में, उनके भी विषय में जानकारी देने वाले हैं। इसके साथ ही बलात्कार की परिभाषा क्या है, सजा का प्रावधान क्या है और इसमें किस तरह का सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट का न्याय दृष्टांत क्या कहता है, क्या सहमति से बनाए गए शारीरिक संबंध भी बलात्कार की श्रेणी में आएंगे, इन सभी विषयों पर विस्तारपूर्वक चर्चा करेंगे। तो वीडियो को अंत तक देखिए और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले नए वीडियो मिले आपको सबसे पहले। तो आइए शुरू करते हैं। किसी भी महिला के साथ बलात्कार किया जाना भारतीय कानून के तहत गंभीर श्रेणी के अपराध में आता है। बलात्कार महिला के खिलाफ होने वाला सर्वाधिक हिंसक अपराध है जो न केवल उसकी शारीरिक अखंडता को नष्ट करता है बल्कि व्यक्तिगत एवं सामाजिक संबंधों के उसके विकास की क्षमता को बाधित कर उसके जीवन व उसकी जीविका को प्रभावित करता है। बलात्कार की शिकार महिला को मानसिक तथा मनोवैज्ञानिक पीड़ा से गुजरना पड़ता है। इस अपराध को अंजाम देने वाले दोषी को कड़ी सजा देने का प्रावधान है। इस अपराध के लिए भारतीय दंड संहिता की धारा 376 के तहत सजा का प्रावधान है। क्या है धारा 376? किसी भी महिला के साथ बलात्कार करने के आरोपी पर धारा 376 के तहत मुकदमा दर्ज किया जाता है, जिसमें अपराध सिद्ध होने की दशा में कम से कम सात साल व अधिकतम आजीवन कारावास की सजा दिए जाने का प्रावधान है। धारा 375 दुष्कर्म को परिभाषित करती है। जब कोई पुरुष किसी महिला के साथ उसकी इच्छा के विरुद्ध यौन संबंध बनाता है तो उसे बलात्कार कहते हैं। किसी भी कारण से यौन संबंध क्रिया पूरी हुई हो अथवा नहीं, कानूनन वे बलात्कार ही कहलाएगी। इस अपराध को अलग अलग हालात और श्रेणी के हिसाब से धारा 375, 376, 376A, 376B, 376C, 376D एवं 376E के रूप में विभाजित किया गया है। क्या कहती है धारा 375? यदि कोई व्यक्ति किसी महिला की इच्छा के विरुद्ध उसकी सहमति के बिना उसे डरा धमकाकर दिमागी रूप से कमजोर या पागल महिला को धोखा देकर और उसके शराब या पदार्थ के कारण होश में नहीं होने पर उसके साथ यौन संबंध बनाता है तो वह बलात्कार की श्रेणी में आएगा। यदि महिला की उम्र 16 वर्ष से कम है तो उसकी सहमति या बिना सहमति से होने वाला यौन संबंध भी बलात्कार की श्रेणी में आता है। इस धारा के अंतर्गत यदि कोई पुरुष अपनी 15 वर्ष से कम उम्र की पत्नी के साथ यौन संबंध बनाता है तो वे भी बलात्कार की श्रेणी में आता है। क्या है धारा 376 ए? यदि कोई दोषी किसी स्त्री का बलात्कार करता है वह बलात्कार करने में स्त्री की मृत्यु हो जाती है या फिर उसकी स्थिति विकृतशील हो जाती है तो ऐसी परिस्थिति में दोषी को धारा 376 ए के अंतर्गत न्यूनतम 20 वर्ष का कारावास और अधिकतम मृत्युदंड तक दिया जा सकेगा। आजीवन कारावास भी दिया जाएगा तो उसका अर्थ संपूर्ण शेष जीवन के कारावास से लगाया जाएगा। धारा 376 बी, पति सहमति के बिना अपनी पत्नी के साथ जो पृथक्करण की डिक्री के कारण अन्यथा पति से अलग रह रही है, उसके साथ संभोग करता है तो ऐसी परिस्थिति में धारा 376 बी का अपराध कारित होगा। इस अपराध में न्यूनतम दो वर्ष तक का कारावास और अधिकतम सात वर्ष तक के कारावास के साथ जुर्माने से भी दंडित किया जा सकेगा। हाल ही के कुछ मामलों में देखा गया कि पति के साथ रह रही पत्नी भी बलात्कार का मुकदमा दर्ज करवा सकती है, परंतु बाद के प्रकरणों में उच्चतम न्यायालय ने अपने निर्णय को पलट दिया। धारा 376 सी, जब कोई अधिकारी लोक सेवक, जेल, रिमांड होम, अभिरक्षा के किसी अन्य स्थान, स्त्रियों या बालकों की संस्था का अधीक्षक या प्रबंधक है या अस्पताल का कर्मचारी होते हुए किसी ऐसी स्त्री की जिसकी अभिरक्षा में है या परिसर में उपस्थित है, किसी ऐसे व्यक्ति द्वारा जो विश्वास के नाते को भंग कर देता है और स्त्री के साथ बलात्कार करता है तो धारा 376 सी के अंतर्गत उसे न्यूनतम पांच वर्ष और अधिकतम दस वर्ष तक के कारावास के साथ जुर्माने से भी दंडित किया जाएगा। धारा 376 डी, जहां किसी स्त्री के साथ एक या एक से अधिक व्यक्तियों द्वारा मिलकर या समूह बनाकर सामूहिक बलात्कार किया जाता है, उन सभी व्यक्तियों के बारे में प्रत्येक व्यक्ति के बारे में समझा जाएगा कि उसने बलात्कार का अपराध किया है। ऐसे में दोषी अपराधियों को न्यायालय द्वारा दंडित किया जाएगा, जो कठोर अवधि के कारावास, जिसकी अवधि कम से कम 20 वर्ष की होगी, या आजीवन कारावास की सजा, साथ ही जुर्माने से भी दंडित किया जाएगा। लेकिन ऐसा जुर्माना पीड़िता के इलाज के खर्चों को पूरा करने और पुनर्वास के लिए न्यायोचित एवं युक्तियुक्त होगा। धारा 376 ई, यदि किसी व्यक्ति द्वारा एक बार बलात्कार किया जाता और उसे दोष सिद्ध कर दिया गया, परंतु वही व्यक्ति पुनः बलात्कार करता है, तो ऐसी परिस्थिति में दोषी को आजीवन कारावास, जिसका अर्थ उस दोषी की बाकी जिंदगी को जेल में बितानी होगी या फिर मृत्युदंड से दंडित किया जा सकेगा। आपसी सहमति से बना संबंध बलात्कार की श्रेणी में नहीं आता। बॉम्बे हाईकोर्ट ने अपने एक आदेश में कहा कि अगर कोई शिक्षित और 18 वर्ष की उम्र से बड़ी लड़की रिलेशनशिप में सहमति से संबंध बनाती है तो रिश्ते खराब होने के बाद भी बलात्कार का आरोप नहीं लगा सकती। न्यायालय के मुताबिक सामान्य यौन संबंधों को सही नहीं माना जाता है, तब भी यदि कोई महिला यौन संबंधों के लिए ना नहीं कहती है तो उसे सहमति से बनाया गया संबंध माना जाएगा। आपराधिक कानून संशोधन विधेयक 2018 जनवरी 2018 में जम्मू कश्मीर के कठुआ में एक आठ वर्षीय बच्ची के साथ हुए अपहरण, सामूहिक बलात्कार तथा हत्या के मामले के बाद पूरे देश में इसका विरोध हुआ तथा आरोपियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की मांग की गई। इसके बाद आपराधिक कानून संशोधन अधिनियम 2018 पारित किया गया, जिसमें पहली बार यह प्रावधान किया गया कि 12 वर्ष से कम आयु की किसी बच्ची के साथ बलात्कार के मामले में न्यूनतम 20 वर्ष के कारावास या मृत्युदंड की सजा का प्रावधान होगा। इसके तहत आईपीसी में एक नया प्रावधान भी जोड़ा गया, जिसके द्वारा 16 वर्ष से कम आयु की किसी लड़की के साथ बलात्कार के लिए न्यूनतम 20 वर्ष का कारावास तथा अधिकतम उम्र कैद की सजा हो सकती है। आईपीसी 1860 की धारा 376 के तहत बलात्कार के मामलों में न्यूनतम सजा के प्रावधान को भी सात वर्ष से बढ़ाकर 10 वर्ष कर दिया गया है।
आपराधिक कानून संशोधन विधेयक 2018 द्वारा दंड प्रक्रिया संहिता 1973 में भी कुछ संशोधन किए गए हैं। सीआरपीसी 1973 के अनुसार किसी बच्चे के साथ बलात्कार की जांच तीन महीने में पूरी होनी चाहिए। अध्यादेश जांच खत्म करने की अवधि को तीन महीने से घटाकर अब दो महीने कर दिया गया है। इसके अतिरिक्त बलात्कार के सभी मामलों की जांच भी दो महीने में पूरी होनी चाहिए, जिसमें बलात्कार, सामूहिक बलात्कार, 12 वर्ष तथा 16 वर्ष के नाबालिगों के साथ हुए बलात्कार शामिल है। अध्यादेश के अनुसार बलात्कार के मामलों में दंड के फैसले के खिलाफ किसी भी अपील की सुनवाई छह महीने के भीतर पूरी होनी चाहिए। अग्रिम जमानत सीआरपीसी 1973 में उन शर्तों को सूचीबद्ध किया गया है जिसके अंतर्गत अग्रिम जमानत दी जाती है। संशोधन के अनुसार 12 वर्ष और 16 वर्ष उम्र की कम की नाबालिग लड़कियों के साथ हुए बलात्कार और सामूहिक बलात्कार पर अग्रिम जमानत का प्रावधान लागू नहीं होगा।
उम्मीद है दोस्तों आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले हमारे नए वीडियो मिले आपको सबसे पहले। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।